सर मेरा आपसे सवाल ये है क्या इस बात से तो इनकार नहीं किया जा सकता कि आपकी जाय पैदाइश पाकिस्तान है लेकिन सर आप जिस तरह पूरी दुनिया में पाकिस्तान को बदनाम करते रहते हैं तो क्या आप खुद अपने दर्द में गद्दार वतन नहीं हैं?
तो आपको तो खुशी होनी चाहिए कि मैं पाकिस्तान की बुराई कर रहा हूँ।
आप
आप हिंदुस्तानी होते हुए आपको कैसे प्रॉब्लम हो गया इस बात?
सर आप गद्दार वतन नहीं हैं। तो सर हम आप सर आपको हम आपको हम पाकिस्तान का माने कि इंडिया का माने हम आपको?
सिंध का रहने वाला हिंदुस्तानी कैसे नहीं कहलाएगा? बिना सिंध हिंद नहीं है।
ओके सर ठीक है। ठीक है सर थैंक यू.
आ, मैं आपको एक सजेशन देता हूँ, आप जाइए आडवाणी साहब के पास और उनसे कह के आइए कि आप इंडियन नहीं हैं, फिर देखते हैं क्या होता है अगले साल।
Okay sir ठीक है।
ये मुझे बहुत अच्छा लगा कि आप इंडियन हैं कहते हैं और मुझे इंडिया पे गर्व है।
जी जी बिल्कुल होना भी चाहिए,
तो ये जो मोदी सरकार में हुआ है, योगी जी ने किया है कुछ स्टेशनों का नाम चेंज करके, तो आपके नज़र में क्या ये सही हुआ है?
बिल्कुल सही किया, बिल्कुल सही हुआ।
हम बचपन से जिस स्टेशन का नाम बुलाते आए हैं वो मेरे समझ से सिर्फ टिकट में
हाँ
जैसे उनका उदाहरण कि
मैं मैं मैं
नाम चेंज है।
मुगल सराय स्टेशन हाँ।
मैं समझ हाँ देखिए, आपकी जो दुनिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी थी नालंदा यूनिवर्सिटी, हाँ
हाँ।
नालंदा यूनिवर्सिटी।
नालंदा, उसको किसने उजाड़ा था? खिलजी थे ना, एक अंकल खिलजी आए थे। आपने क्या किया? रेलवे स्टेशन का नाम क्या रखा है? खिलजी नगर है, कुछ ऐसे ही ना। जब आपने एक हजार साल हुकूमत की हिंदुओं पे मुसलमान सल्तनतों ने और अपने नाम डाल दिए कि हिंदुओं के सबसे प्रेशियस जगह को आपने इलाहाबाद का नाम दिया, तो ये मुसलमानों की जिम्मेदारी थी कि हम ये नाइंसाफी बर्दाश्त नहीं करेंगे, ये झूठ नहीं हो सकता। ना मक्के का नाम रामगढ़ होगा, ना प्रयागराज का नाम इलाहाबाद होगा। ये देखिए, मैं एक और बात कहूं, आज आज मुसलमान हिंदुस्तानी मुसलमानों को आज के दिन से तय करना चाहिए कि बच्चे का नाम शम्स रखने के बजाय सूरज रख दें। सूरज तो वही है, आप फारसी लफ्ज यूज करना चाहते हैं, हिंदुस्तानी वर्ड नहीं करते, फिर आप पे लोग शुबा करते हैं। हाँ, मेरी एक बहन ने दुपट्टा पहना हुआ है, दूसरे ने अरबी हिजाब पहना हुआ है। आप नानी दादी किसी की फोटो लेके बताइए कि हिजाब कहां से आया, लफ्ज ही नहीं था हमारी जबान में। हमने जो दुपट्टा हिंदू मुसलमान सिख हर कोई पंजाब में यूपी में पहनता था, और जो बुरका भी था सफेद रंग का वो गायब हो गया, जिसे हम शटल कॉक बुरका कहते थे। हमारी अपनी तहजीब हमने तबाह करके उन अरबों की ले ली जो हम पे थूकते हैं। आपको पता है बांग्लादेश ने रिक्रूटमेंट खत्म कर दी है नर्सिस की कल, क्योंकि हर घर में बांग्लादेशी औरत रेप हो रही है और हम खामोश बैठे हुए हैं। हम कैसे मुसलमान हैं कि सऊदी एम्बेसी के सामने जाके कहते हैं तो बाहर से निकलते नहीं ठीक करना। हम ही रह गए, हम पे सीरिया के अंदर पांच लाख मुसलमान मार दिए अरबों ने। अमेरिका आया था, वो ट्रंप तो करेगा। अहमद दुनिया में डफर डफर तरीन लोग रह रहे हैं। आपको पता है कि ब्रिटेन का जो प्राइम मिनिस्टर है उसकी टर्किश एंसेस्ट्री है, ये नहीं पता होगा। वो जो एक और नया आया है कंजर्वेटिव प्राइम मिनिस्टर क्या?
तारिक साहब उन्होंने तो बात छोटी सी उन्होंने कहा था जो स्टेशन के नाम बदल दिया बचपन से देखा है।
अच्छा मेरा पॉइंट ये है कि आपको 1941 से लेके 1947 तक जो आपको बताया गया है उसको आप करें कंट्रोल जेड, वो रिवर्स करते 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 न्यूट्रल पे आइए, और जो आपको एज अ मुस्लिम सच लगे आप सच पे मर जाइए, तो आपको पता चलेगा कि हमारे साथ तो हमें जिसने गले लगाया हम उसके अगेंस्ट हो रहे हैं। हाँ।
देखिए उनके सवाल का एक मतलब ये भी निकलता है आज आप कह रहे हैं कि स्टेशन के नाम बदल दे शहर के नाम बदल दे कल कल
बदल नहीं कह रहा मैं कह रहा हूं जो नाम थे वो रखो।
तो कल फिर लोगों के नाम भी बदले।
मैं तो कह रहा हूं बहादुर शाह जफर की जगह बहादुर शाह आ, क्या विजय होना चाहिए उसका नाम। विजय और जफर में क्या फर्क है?
क्या
विक्टर है ना, उसमें धर्म की बात नहीं है।
दिल्ली में एक स्टेशन का नाम हजरत निजामुद्दीन है, हजरत निजामुद्दीन के नाम से रखा गया है, तो क्या उसको चेंज कर देंगे?
अब वो ठीक है, नहीं वो जबरदस्त आदमी था, वो अल्लाह का इस्लाम फॉलो करता था। ये बाबर लोग कहां से आ गए, ये औरंगजेब और पता नहीं कहां कहां से। हम निजामुद्दीन हमारे यहां देखें, हजरत निजामुद्दीन के पास आपको हिंदू मिलेंगे, सिख मिलेंगे, सब जाते हैं लोग, सर्दियों में बाहर बैठते हैं। क्यों क्यों इतना प्यार है? क्योंकि एक सच्चा इंसान की वहां दरगाह है। आपको और अब कहते हैं कि दरगाहें तोड़ दो, आपको पता है कि वहाबी इस्लाम के तहत ताजमहल का बुलडोज करना पड़ेगा। आपको पता है कि रसूलुल्लाह के कब्रिस्तान पे बुलडोजर किसने फेरा था? बीबी फातिमा की कब्र कहाँ है आपको पता है? नहीं पता। बीबी आयशा कहाँ दफन है? नहीं पता। एक बुलडोजर एक आदमी लाया, सारी जन्नतुल बकी तबाह कर दी, आप खुश कर बैठे हुए, सिवाय शियों को किसी और को पता ही नहीं है। बस हमें होता है जाएं हज करें, चार चक्कर यूं मारें, यूं करें, पत्थर मारें, ये करें, वह करें, सीडी खरीदें, टेलीविजन खरीदें, फलाना करें, पैक करें, वापस आ जाएं। अरे दोनों समझ लें सर, कोई फर्क नहीं पड़ता। सच देखिए, देखिए हिंदुस्तान का हिंदुस्तान का मोटो जो है और इस्लाम का जो क्रक्स है, दो चीजें। आप कहते हैं ट्रूथ विल ऑलवेज प्रिवेल, उसकी सही मैं प्रोनाउंसिएशन हिंदी में नहीं कर पाया, सच ऊपर रहेगा।
सच हमेशा ऊपर रहता है। हाँ।
इस्लाम कहता है कि सच बोलो उस वक्त भी जब तुम्हारे अपने अगेंस्ट जा रही हो बात। ये दो हमारे मेरे लिए मॉरल, मेरे लिए कंपस हैं, जो धर्म का रोल होता है कि मॉरल कंपस दिखाता है।
लेकिन आप पर हमले होते हैं मैंने देखा कि दिल्ली में न्यूयॉर्क में।
हाँ मार के देख ले, उस पर केस चल जाएगा, वो बेचारे की नौकरी नहीं मिलेगी, वो डर के। आपने देखा किसी ने हाथ नहीं लगाया, वो आपके जो इंडियन मेरे साथ सपोर्टर थे वो सब भाग गए। ये पचास साठ पाकिस्तानी डंडे लेके हमला किया न्यूयॉर्क के अंदर, और मैं अकेला था, वो कुछ नहीं कर सके मेरा। यहां तीन सौ आदमी ने हमला किया था, ये आपकी रेख्ता उर्दू कॉन्फ्रेंस।
जी हाँ।
मेरा कसूर था कि मैं वहां किताबें खरीदने गया था, ये जमात इस्लामी टाइप के लोगों ने वहां हमला किया और रात गए तक कुछ चार घंटे तक वो मैं अपनी जगह से नहीं हटा। पुलिस ने भी उसमें मुझे धक्का दिया, बेचारा एंड में he was apologising to me. The point is कि जब आपने सच बोल दिया तो फिर आप एज अ मुस्लिम, मैं बता रहा हूं, you have to stand by.
अब एक मौलाना ने दस लाख रुपए का इनाम रखा आपका गला काटने के लिए।
मैंने उससे कहा, मैंने कहा ऐसा करो, मैं कहता हूं कि मैं तूने कर दिया और अपने बेटे के नाम करवा दे, दस लाख तेरे पैसे बन जाएंगे, टेंशन में क्यों ले रहा है? टेंशन देने की होती है, लेने की नहीं होती। तो क्या वो उसने नहीं कहा था एक कलकत्ता वाले ने टीवी पे आके कि मैं तो तुम्हारी गर्दन काट दूंगा। तो इंडिया क्रिमिनल पुलिस ने क्या किया, डर जाते हैं, बंदा अल्लाह अकबर कहा, आदमी कहता अरे पागल है, फट जाएगा कहीं, you know ना, मैं क्यों डरूंगा?
तो आप नहीं डरते?
सत्तर साल की उम्र में अब डरूंगा, पच्चीस में डरता, अब क्या मैं
मैंने पढ़ा कि दाऊद इब्राहिम छोटा शकील उन्होंने एक आदमी भेजा था मारने के लिए।
मैं तो क्या हाँ? वो पड़ा हुआ है यहाँ जेल के अंदर बैठा हुआ है। यहाँ टीन वीन पीट रहा होगा कहीं। हाँ ऐसी बात नहीं है। हमको प्रोटेक्ट कर रहा है ऊपर वाला।
नहीं तो मौत से डर नहीं लगता आपको?
मौत से डरने की बात है हमारी ज़िंदगी क्या है सर? हम दो बिलियन तीन बिलियन साल से हैं। हमारे अंदर पता नहीं कितने सोलर सिस्टम्स रहते हैं हमें क्या पता हम किसका हिस्सा हैं। पूरी हमारी जो गैलेक्सी है इट इज़ अ डॉट हम इतना घुमंड के हम कुछ हैं। कुछ भी नहीं है मिट्टी में आए मिट जा खत्म। You have to contribute something with kindness happiness to your fellow beings आप हाथ किसी का फैलाया हुआ उसको आप खाली ना जाने दें। बस इतना काम कर दें। और किसी की गुर्बत पे ना मज़ाक उड़ाइए उसको दे दें कुछ। और कभी पूछे नहीं अबे तू पैसे क्यों मांग रहा है? अगर खाना लाना है मैं बिरयानी भेज देता हूँ तुझे। ये खैरात नहीं होती। खैरात होती है कि जो जिसने
नहीं वो जो जिहादियों को तो बताते हैं कि तुम मरोगे तो हूरें मिलेंगी।
अरे उनको मिलती होंगी पता नहीं कहाँ यहाँ नहीं मिली गर्लफ्रेंड तो वो शक्लें खराब है मैं क्या करूँ? <laughs> वाह, आप देखिए कोई कभी किसी जहादी को देखा आपने अपनी गर्लफ्रेंड के साथ जा रहा हो टहलता हुआ कहीं भी नहीं खान मार्केट में भी नहीं मिलेगा। उसकी बदनसीबी शक्ल खराब मूछ काटी होती है दाढ़ी बड़ी हुई होती है कौन लड़की जाएगी उसके कि मैंने ले जा डेट पे? No they are always unfortunate ugly people who do not know that there is no such thing.